हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंग्लिश पेडागॉजी के टॉप 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको हेल्प करेगा आपके अपकमिंग CTET एग्जाम में। तो अगर आप पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं, पेपर टू की कर रहे हैं, आपने इंग्लिश को एज अ वन लिया है या एज अ टू लैंग्वेज लिया है, आप सभी इस सेशन को देख सकते हैं। 50 क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगी और मेरा प्रयास रहेगा कि हम कम समय में बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को डिस्कस कर सके। जहाँ ज़रूरत होगी हम एक्स्ट्रा पॉइंट्स को भी यहाँ पे समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और स्टार्ट करने से पहले आप प्लीज़ इस सेशन को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सेशन को देख सकें, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं और आपको आंसर करते जाना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। पहला प्रश्न है कि teacher teacher wants to create a language rich environment in her class, she should. अगर एक टीचर अपनी क्लासरूम में एक लैंग्वेज रिच एनवायरनमेंट को क्रिएट करना चाहती है तो उसे क्या करना चाहिए? एक्टिविटी कौन सी सबसे बेस्ट होगी? Establish a language lab in her class, motivate parents to buy some language games and activities, provide an opportunity where the language is seen, noticed and used by the children, या फिर ask students to use only English while communicating in the class with peers. तो सबसे बेस्ट यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा सबसे बेस्ट। आप क्या करेंगे, उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर सकते हैं जहाँ पे बच्चे उस भाषा को देखेंगे, नोटिस करेंगे और उसे यूज़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, input hypothesis refers to. Input hypothesis का मतलब क्या होता है? पहली बात यहाँ पे ये याद रखना कि ये किसने दिया है। अगर आपके पेपर में आता है तो स्टीफन क्रैशन ने इसको दिया है, ठीक है। इनपुट हाइपोथेसिस, इन्होंने फाइव टोटल हाइपोथेसिस दिया था और इनपुट हाइपोथेसिस यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो देखते हैं। फर्स्ट है the relationship between what the learner is exposed to of to of a language and language acquisition. Second, the relationship between what languages the learner know and the languages they are taught. The relationship among the learner, teacher and the materials, या फिर all the inputs of the school. तो आई होप कि आपने इसका आंसर गेस कर लिया होगा। सही जवाब इसका जो बनेगा वो बनेगा option number A. Input hypothesis का मतलब है एक ऐसा रिलेशनशिप जहां पर जो आप बच्चों को एक्सपोजर देते हो और जो वो एक्वायर करता है। बेसिकली ये जो इनकी इनका जो नेचुरल जो अप्रोच था वो एक्विजिशन पे ज़्यादा फोकस करता है। तो यहाँ पर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है intensive reading refers to. Intensive reading कौन सी रीडिंग होती है? Reading a text for detailed information, reading a text for pleasure, for editing या फिर फॉर समवन एल्स। तो एक इंटेंसिव रीडिंग जो होती है उसे हम डिटेल्ड रीडिंग भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो भी लर्नर रीड करता है वो एक डिटेल इन्फॉर्मेशन के लिए पढ़ता है। अगर आप कोई भी चीज़ ऐसा टेक्स्ट पढ़ रहे हैं जो कि डिटेल्ड है, जो आप किसी स्पेसिफिक एम के लिए पढ़ रहे हो, जैसे एग्जाम के लिए पढ़ना, जैसे कि आप किसी एकेडमिक उसके लिए पढ़ रहे हो, अचीवमेंट के लिए, तो वहाँ पर हम इंटेंसिव रीडिंग का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे अगला ऑप्शन अगर आप देखो तो प्लेजर की बात की गई है, तो प्लेजर कहाँ पे होता है याद रखना, इसे हम एक्सटेंसिव रीडिंग कहते हैं, क्योंकि जहाँ पे आप फन के लिए, एंजॉयमेंट के लिए और प्लेजर के लिए पढ़ते हो। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, National Curriculum Framework 2005 assigns supplementary and complementary roles to English language. This means that. अब एनसीएफ के अकॉर्डिंग इंग्लिश के दो रोल बताए गए हैं। First one is supplementary and second one is complementary. इसका मतलब बताना है आपको, तो देखते हैं इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। ऑप्शन ए है English language teaching should support learning of other languages and subjects. तो देखो यहाँ पर ए वाला जो आप देख रहे हैं ऑप्शन, वही इसका बिल्कुल राइट आंसर बनेगा, क्योंकि बाकी जो ऑप्शंस हैं वो कहीं ना कहीं नेगेटिव है। ठीक है, यहाँ पर नथिंग टू डू बिल्कुल भी नहीं होगा कि इंग्लिश का कोई यूज़ ही नहीं है अदर लैंग्वेजेस को सिखाने में या इंग्लिश टीचिंग में, हिंड्रेंस भी नहीं होता है और वॉयलेट्स भी नहीं करता है इंग्लिश। ठीक है, ये तीनों नेगेटिव वर्ड है, तो यहाँ पर ए इसका राइट हो जाएगा। सप्लीमेंट्री और कॉम्प्लीमेंट्री का सिंपल सा मतलब यही है कि जो इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग है वो सपोर्ट करता है अदर लैंग्वेजेस को सीखने में या अदर सब्जेक्ट्स को पढ़ने में या एक्वायर करने में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 5 है, English text book for class first starts with pictures, poems and stories and ends with alphabets in the end. Which approach does this kind of arrangement reflect in language pedagogy? अब आपको बताना है कि एक फर्स्ट क्लास की बुक है जो स्टार्ट कहाँ से हो रही है। आपको ये देखना है कि जो फर्स्ट क्लास की बुक में स्टार्ट करवाया जा रहा है वो पिक्चर से कराया जा रहा है, फिर पोएम से कराया जा रहा है, फिर स्टोरी से और एंड में अल्फ़ाबेट बताए जा रहे हैं। यानी अगर आप ध्यान से देखो तो ये कहाँ जा रहा है, होल टू पार्ट की तरफ जा रहा है। तो मैंने आपसे पहले भी डिस्कस किया है कि जब भी हम होल टू पार्ट कोई चीज़ पढ़ाते हैं, यानी आप मीनिंग बेस्ड एक्टिविटी से स्टार्ट करते हुए स्मॉलेस्ट यूनिट तक जाते हो, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम टॉप डाउन अप्रोच कहते हैं। तो यहाँ सी इसका सही जवाब बनेगा। आप क्या कर रहे हैं, मीनिंग से स्टार्ट कर रहे हैं, आप पिक्चर से स्टार्ट कर रहे हैं और अल्फ़ाबेट आपने सबसे एंड में सिखाया है, यानी कि ये एक टॉप डाउन अप्रोच है। ठीक है, तो इसका सी हो जाएगा सही जवाब। इक्लेक्टिक अप्रोच क्या होता है, जहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स को, अप्रोचेस को, विधियों को क्या करते हैं, अपने अकॉर्डिंग, आप बच्चों की नीड के अकॉर्डिंग, उनके लेवल के अकॉर्डिंग चेंज करके पढ़ाते हो, उसे हम इक्लेक्टिक अप्रोच कहते हैं। ठीक है, और बॉटम अप क्या है, अगर आप इसका इसी का सेम उल्टा कर देंगे तो ये बॉटम अप बन जाएगा क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो यहाँ सी इसका राइट आंसर फाइनली होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। Story telling as a strategy in language teaching is aimed at. आपको बताना है लैंग्वेज टीचिंग के अंदर स्टोरी, स्टोरी टेलिंग अगर हम एज अ स्ट्रेटजी यूज कर रहे हैं तो उसका क्या एक एम होता है। Learning the morals, learning to retell the story, engaging learners with language या फिर testing the memory of learners. तो इसका सही जवाब जो फाइनली हमारा होगा वो क्या होगा कि आप बच्चों को एंगेज कर रहे हैं उनकी लैंग्वेज के साथ, यानी जो आप लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग सिखाते हैं उनको आप होल तरीके से, इंटीग्रेटेड तरीके से सिखा रहे हैं।
अगला प्रश्न है ट्रांजैक्शनल लिसनिंग मीन्स। अब आपको बताना है कि ट्रांजैक्शनल लिसनिंग कौन सी लिसनिंग होती है। फर्स्ट है less emphasis on conveying information, यानी कि इन्फॉर्मेशन को कन्वे करने के लिए होती है। तो देखो इस तरह की जो लिसनिंग होती है ना, इसे हम कहते हैं इंटेंसिव लिसनिंग, ठीक है। याद रखना, अगर आपके पेपर में आता है कि आप जो है इस इंफॉर्मेशन के लिए पढ़ रहे हो तो वो इंटेंसिव तरीके की लिसनिंग में आता है। ट्रांजैक्शनल का सिंपल सा मतलब ये होता है कि जब आप सोशल कॉन्टेक्स्ट में कम्युनिकेशन बेसिस के लिए, कम्युनिकेटिव पर्पस के लिए जब आप, अ, लिसनिंग करते हैं, सुन रहे होते हैं सामने वाले को, वो आपका ट्रांजैक्शनल लिसनिंग का एक टाइप होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा it lays emphasis on harmonious communication in the social context. Okay, अगला प्रश्न है drilling is a teaching learning technique और स्ट्रेटजी इन। अगर हम बात करें ड्रिलिंग की, तो ये ड्रिलिंग जो है ये किसके अंदर आता है? Constructivist language teaching, structuralism, communicative language teaching या लेक्सिकल अप्रोच। तो यहाँ पे ड्रिल करवाना, बार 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 प्रैक्टिस कराना स्ट्रक्चरलिज्म में आता है, ठीक है। जहां पर आप क्या करते हो, आपको दो वर्ड याद रखना है, सिलेक्शन प्लस ग्रेडेशन, ठीक है। कहीं पे भी अगर आपका पेपर में पूछा कि सिलेक्शन और ग्रेडेशन किसमें है, तो स्ट्रक्चरलिज्म में आता है, ठीक है। यहाँ पे, अ, इसका बी हो जाएगा राइट आंसर। हम ड्रिल से बहुत ज़्यादा सिखाते हैं यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है teaching a novel is to promote. जो टीचिंग है नॉवल वो क्या प्रमोट करता है? देखो यहाँ पे कीवर्ड क्या है कि आपको, आपसे पूछा गया नॉवल, तो प्लेजर होगा, डिटेल होगा, राइट बिकम अ राइटर होगा या लर्न वोकेबलरी होगा। तो देखो जो भी रीडिंग यहाँ कराई जाती है टीच, ये किसके लिए होता है? रीडिंग फॉर प्लेजर के लिए होता है। और हमने बार बार इसको डिस्कस किया है कि ये किसके अंदर आता है, एक्सटेंसिव रीडिंग के अंदर आता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है while checking the notebooks the teacher observed that a child has repeatedly made some errors in writing such as reverse image as B D M W, the child is showing the signs of. अब देखो यहाँ पर एक टीचर है, चेक करते हुए नोटबुक, उन-, उसने कुछ एरर देखा जहाँ पे वो बी को डी बना रहा है, एम को डब्ल्यू बना रहा है, तो यहाँ पे चाइल्ड क्या शो कर रहा है? Learning preference, learning style, learning disability या लर्निंग डिफरेंसेस। तो सिंपल सा आंसर क्या होगा, ये क्या है, डिसग्राफिया है, जहां पर वो क्या कर रहा है, लिखने में वो क्या कर रहा है, राइटिंग में एरर कर रहा है, तो ये सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है learning outcomes aims at. Learning outcome का एम क्या होता है? Output oriented learning, achieving maximum levels of learning, achieving minimum levels of learning या फिर ensuring all the competencies are achieved by learners. तो सही जवाब जो इसका बनेगा फाइनली वो क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर 4 बनेगा। ओके, यहाँ पर लर्निंग आउटकम का मतलब ये है कि आप इंश्योर करेंगे कि बच्चों ने ऑल कॉम्पिटेंसी उनकी एक्वायर हुई है या नहीं है। ऑल कॉम्पिटेंसीज का मतलब है कि अगर मैं एल एस आर डब्ल्यू की बात करूं तो उसके अंदर ये क्षमता आई है, विकसित हुई है या नहीं हुई है, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं।
The method emerged as a reaction of the various demerits of the grammar translation method is. GTM के वेरियस जो एक डीमेरिट थे उनको दूर करने के लिए कौन सा मेथड आया था? तो इसका सही जवाब बनेगा ऑप्शन नंबर इसका सी बनेगा, ठीक है। फ्रांस में आया था डायरेक्ट मेथड फॉरेन लैंग्वेजेस को पढ़ाने के लिए। और यहाँ पर मेन मेन बात याद रखना कि केवल टारगेट लैंग्वेज को पढ़ाया जाता है, इंडक्टिव तरीका है ग्रामर को सिखाने का। ज़्यादातर यहाँ पर हम जो जो भी वर्ड सिखाते हैं, जो भी हम बेसिकली यहाँ पे कोई भी वर्ड सिखाना चाहते हैं तो वो हम पिक्चर के थ्रू या एक्शन के थ्रू ज़्यादा सिखाते हैं। और यूनिट ऑफ टीचिंग इसमें सेंटेंस होती है डायरेक्ट मेथड में, ये आपको याद रखना है। बाकी देखो बाइलिंगुअल मेथड के बारे में भी याद रखना कि ये मेथड किसने दिया है, सीजे डॉडसन ने दिया है, जहाँ पर मदर टंग का यूज़ क्या करता है, केवल टीचर करता है जब उसे ज़रूरत होती है, ठीक है। तो ये सब आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The teaching of English in India is facing the main problem of. English अगर हम बात करें इन इंडिया में तो कौन सी ऐसी प्रॉब्लम है जिसको इंग्लिश टीचिंग में फेस किया जाता है? Use of traditional and old methods, lack of good learning material, both A and B, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोनों का ही हम क्या करते हैं, कई बार हमें समस्या देखने को मिलती है, कई बार अच्छी लर्निंग मटेरियल नहीं होते हैं और पुराने विधियों का प्रयोग किया जाता है, तो दोनों ही क्या है, समस्याएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is true. अब आपको बता रहे हैं कौन सी बात यहाँ पे क्या है, सही है, राइट right वाली बात आपको बतानी है। फर्स्ट है कि teaching of grammar enables the learners to assimilate the correct patterns of the language without learning. Second, teaching of grammar enables the learners to assimilate the correct patterns of the language with rote memorization. तो देखो यहाँ रोट मेमोराइजेशन आ गया है तो हम इसके साथ नहीं जाएंगे। सी है teaching of grammar helps in developing learners insight into the structure of English languages. तो ये ठीक है कि बच्चों को स्ट्रक्चर की समझ हो जाती है, उनके अंदर एक इंसाइट आता है ग्रामर को सीखने से और बच्चे पैटर्न को एसिमिलेट कर पाते हैं। तो यहाँ बोथ वन एंड थ्री इसका सही जवाब जो है वो होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The teaching of English aims at enabling the learners to, फटाफट से ऑप्शन पढ़ेंगे। ऑप्शन वन है only understand the spoken और written, only express our thoughts and feelings in speech और writing, produce good literature in English, या फिर both understand and produce spoken और रिटन लैंग्वेज। तो यहाँ पर टीचिंग ऑफ इंग्लिश का मेन एम क्या होता है कि बच्चा दोनों तरीके से जो लैंग्वेज है उसको यूज़ कर सके, चाहे वो प्रोडक्टिव स्किल्स हो जिसे हम राइटिंग और स्पीकिंग में रखेंगे, या वो रिसेप्टिव हो जिसे हम लिसनिंग और रीडिंग में रखेंगे। दोनों ही स्किल को क्या करना, अच्छा करवाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है a good text book of English should possess. एक अच्छी टेक्स्ट बुक इंग्लिश में क्या होना चाहिए, उस उसके अंदर बेसिकली क्या एक क्वालिटी होनी चाहिए। फर्स्ट है रीडिंग मटेरियल, सेकंड है पिक्चर्स एंड इलस्ट्रेशंस, थर्ड है कल्चरल कंटेंट, या फिर ऑल। तो यहाँ पे सही जवाब क्या बनेगा, ऑप्शन फोर बनेगा राइट आंसर, ठीक है। सभी चीजें जरूरी होती हैं। अगला है communicative language teaching refers to. CLT का मतलब आपको बताना है, written test, enhancing receptive and productive skills, Teaching vocabulary and grammar या फिर इंटर इंटरप्रेटिंग ग्रामर रूल्स। तो बहुत आसान प्रश्न है, यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, टू हो जाएगा राइट आंसर। दोनों ही स्किल को प्रोड्यूस करना इसका एम होता है। नेक्स्ट है formative assessment is, formative assessment कौन सा असेसमेंट है? तो इसका सही जवाब क्या बनेगा, assessment for learning, in learning, of learning या ऑन लर्निंग। तो देखो जो ऑफ लर्निंग होता है इसे हम कहते हैं समेटिव, ठीक है, जो आप एट द एंड करते हो, और फॉर्मेटिव का मतलब होता है असेसमेंट फॉर लर्निंग, ठीक है, जो प्रोसेस की बात करता है, जो ड्यूरिंग टीचिंग लर्निंग प्रोसेस हम करते हैं, इसके अंदर आपका रेमिडियल टीचिंग, डायग्नोस्टिक सभी चीजें आ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। When learners are engaged in a pair activity taking on roles of teacher and student, the activity is called. ये जो एक्टिविटी है क्या कहलाएगी जब बच्चे पेयर एक्टिविटी में हैं, वो रोल को देख कर रहे हैं टीचर और एज अ स्टूडेंट, तो इसे हम कहते हैं सिमुलेशन, डेक्लेमेशन, एक्सचेंजिंग नोट्स या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसका क्या बनेगा, ऑप्शन ए बनेगा। ये एक सिमुलेशन टेक्निक है जहाँ पे बच्चे, अ, क्या करते हैं कि जो रियल लाइफ सिचुएशंस हैं उनको बच्चे यहाँ पे, अ, उसी तरह से कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे एक डॉक्टर पेशेंट कोई बन गया या कोई टीचर स्टूडेंट बन गया, कोई शॉपकीपर एंड कोई, अ, कस्टमर बन गया, तो ये सिमुलेशन टेक्निक होती है, ठीक है। डेक्लेमेशन जो है ये आपका स्पीच से रिलेटेड ही होता है, जहाँ पर जैसे कि कोई, अ, भाषण दे रहा है तो उसे हम डेक्लेमेशन कह सकते हैं, ठीक है, संबोधन करना किसी को, तो ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following option is for grammar should be taught by. भाई ग्रामर को कैसे सिखाना चाहिए वो पूछा गया है क्वेश्चन में। Giving clear explanation, enabling practice in context, asking students to learn rules, making learners do written assignments. तो ग्रामर को पढ़ाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि आप कॉन्टेक्चुअली उनसे पूछेंगे। कुछ कुछ कीवर्ड्स हैं जो आपको याद रखना है। अगर आपके पेपर में कॉन्टेक्स्ट आता है या फिर अगर आ जाए कि मीनिंगफुल पढ़ा, पढ़ाना चाहिए, मीनिंग अगर आ जाए, कॉन्टेक्स्ट आ जाए, या फिर, अ, हो सकता है कि फंक्शन आ जाए, ठीक है, फंक्शनल तरीके से पढ़ाना चाहिए, यूज आ जाए, ठीक है, या फिर इंटरैक्शन आ जाए, ये सब क्या है, पॉजिटिव है, ओके, हम इनके साथ हम जाएँगे। नेक्स्ट पे चलते हैं, communicative approach to evaluation stress on. अगर हम कम्युनिकेटिव अप्रोच के अंदर इवैल्यूएशन कर रहे हैं तो हमारा स्ट्रेस किस पे रहेगा, फोकस किस पे रहेगा? Content relevancy and vocabulary, fluency and flexibility, both A and B, या फिर नाइदर ए नॉर बी। तो देखो जब भी हम सीएलटी में पढ़ा रहे हैं और हम इवैल्यूएट कर रहे हैं तो दोनों पे फोकस हमारा रहेगा। केवल एक चीज़ पे फोकस ना करके हम ओवरऑल फोकस करते हैं। हम यहाँ पे फ्लेक्सिबिलिटी देखेंगे, फ्लुएंसी देखेंगे, कंटेंट भी हम देखते हैं कि क्या चीज़ें हैं और शब्द पे भी हम ध्यान देंगे। तो सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है note taking is done. Note taking कब किया जाता है? फर्स्ट है during a lecture, while reading a review, During extensive reference work या फिर वाइल राइटिंग अन एसे। तो नोट टेकिंग जो है ये राइटिंग के अंदर हमारा बेसिकली होता है और ये कब किया जाता है, जब आप ड्यूरिंग लेक्चर सुन रहे होते हैं, यानी कि इसमें आपका क्या आ जाता है, एक आता है आपका लिसनिंग, ठीक है, आप लिसन कर रहे हैं, और दूसरा आपका लिखना भी यहाँ पे शामिल होता है क्योंकि आप नोट्स बना रहे होते हो। तो ड्यूरिंग अ लेक्चर जब हम नोट बनाते हैं उसे नोट टेकिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which method is also known as the natural method of teaching as a second language. बहुत आसान प्रश्न है और बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो बार-बार आता है। नेचुरल मेथड किसे कहा जाता है, तो यहाँ पर राइट आंसर बनेगा डायरेक्ट मेथड, ठीक है, इसको हम नेचुरल मेथड भी कहते हैं। अच्छा, जीटीएम के बारे में याद रखना, इसे हम ओल्डेस्ट मेथड कहते हैं, इसे हम क्लासिकल मेथड भी कहते हैं, ठीक है, और इसे हम, अ, ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड भी कहते हैं। बाइलिंगुअल मेथड जो है ये याद रखना कि मदर टंग प्लस जो आपकी टारगेट लैंग्वेज है दोनों का यूज़ किया जाता है, यानी कि जो फर्स्ट लैंग्वेज है वो बाइलिंगुअल मेथड में दूसरे लैंग्वेज के लर्निंग में हेल्प कर रहा होता है। सब्सटीट्यूशन मेथड जो है ये जो है आपका पाल्मर ने दिया था आई थिंक, तो इनका नाम याद रखना। और यहाँ पे हम ड्रिल करवाते हैं बेसिकली, सब्सटीट्यूशन मेथड में ड्रिलिंग हम करते हैं, यानी अभ्यास कार्य करवाया जाता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, linguistics is a study of, linguistics जो है वो किसकी स्टडी है, direct method, grammar translation method, sound या ह्यूमन लैंग्वेज। तो लिंग्विस्टिक जो है वो क्या है, ब्रांच है एक, अ, ओवरऑल जो कि ह्यूमन लैंग्वेज की स्टडी साइंटिफिकली करता है। तो यहाँ पे डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, true false answer type question is a type of dash dash question. जो ट्रू फॉल्स टाइप के क्वेश्चन हमारे होते हैं वो किस टाइप के क्वेश्चन में आएँगे, ऐसे टाइप में, ऑब्जेक्टिव में, डिस्क्रिप्टिव में या शॉर्ट आंसर टाइप में। तो देखो जब भी हम एमसीक्यूज क्वेश्चन की बात करते हैं, एमसीक्यूज है, मैचिंग अगर आपसे पूछा जाए या फिर आपसे ट्रू फॉल्स पूछा जाए, ये तीनों ही प्रकार के जो क्वेश्चन है ये ऑब्जेक्टिव टाइप में आते हैं। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, the teaching of English aims at enabling, enabling the learners to. यहाँ पे टीचिंग ऑफ इंग्लिश क्या एम करता है, क्या उसका एक ऑब्जेक्टिव है, तो यहाँ पर आई थिंक ये क्वेश्चन हमने कर लिया है, थोड़ा सा रिपीट हो गया, तो यहाँ पे डी देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि बच्चा अंडरस्टैंड कर सके, प्रो-, अ, प्रोड्यूस कर सके स्पोकन को भी और रिटन को भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with dash students come to see the test not as a punishment but as a useful feedback, the classmates work together for common intellectual welfare. अब ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है वो आपको बताना है। ओवरऑल क्वेश्चन को पढ़ के आपको सोचना है और किसकी बात कर रहा है, सेल्फ इवैल्यूएशन की बात कर रहा है, ग्रुप इवैल्यूएशन, पीयर इवैल्यूएशन या सीसीई इवैल्यूएशन। तो यहाँ पे देखो जब भी स्टूडेंट एक दूसरे के टेस्ट को देख रहे हैं for a useful feedback and they work together for a common intellectual welfare, यानी कि ये कि, किस तरह का असेसमेंट है, ये एक पीयर असेसमेंट है, यानी पीयर इवैल्यूएशन के अंदर ये आएगा, ठीक है। Option number C will be right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है who has given the concept of transformational generative grammar, यानी ट्रांसफॉर्मेटिव जनरेटिव ग्रामर का कंसेप्ट अगर आए या फिर ट्रांसफॉर्मेशनल जनरेटिव ग्रामर आए तो ये जो है, या फिर आपका यूनिवर्सल ग्रामर थ्योरी आए, यूजीटी यूनिवर्सल ग्रामर थ्योरी, ये जो भी चीज़ें हैं ये अगर पूछा जाए तो नॉम चॉम्स्की आपको याद रखना है। एलएडी पूछा जाए तो नॉम चॉम्स्की को आपको याद रखना है, जो कि कहते हैं कि भाई हम ग्रामर के रूल को क्या करते हैं, जनरेट करते हैं with, with our innate ability. हमारी जो एक क्षमता है भाषा को सीखने की जो हम लेके आते हैं इनबॉर्न, उसकी मदद से हम ग्रामर के रूल को जनरेट करते हैं। यही बात इन्होंने इस अपनी थ्योरी में की थी, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या बनेगा, ऑप्शन सी बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which, uh, which observation supports Noam Chomsky's ideas about language acquisition? इसमें से कौन सा है जो सपोर्ट करता है नॉम चॉम्स्की के आइडिया को, uh, जो कि उन्होंने एक्विजिशन के बारे में बोला। फर्स्ट है children's language development follows a similar pattern across all cultures, मतलब कि जो बच्चों का भाषा विकास है वो एक तरीके का सिमिलर पैटर्न फॉलो करता है। The stage of language development occurs at about the same ages in most children. Children acquire language quickly and effortlessly, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो देखो जो भी चॉम्स्की ने एक्विजिशन के बारे में कहा है इसमें से वो सारी बातें क्या है, बिल्कुल सही है। ये सारी चीज़ें चॉम्स्की ने बोला है, ठीक है। पहला इन्होंने बोला कि सिमिलर पैटर्न से सभी का लैंग्वेज विकास, एक भाषा विकास होता है सभी कल्चर में, चाहे हम किसी भी देश की बात करें, और सेम एज में भी होता है, और बच्चे जो है एक्वायर करते हैं लैंग्वेज को एफर्टलेसली, ठीक है, एलएडी की मदद से। तो ये सारी बातें चॉम्स्की कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि dash education is to use the students native language to teach some academic content while simultaneously providing additional L two instruction. अब आपको बताना है कि ये कौन सा मेथड है, ठीक है, ये बाइलिंगुअल है, ये मल्टीलिंगुअल है, बेसिक है या ह्यूमनिस्टिक है। तो देखो ये कहा गया कि ऐसी एजुकेशन जहां पर आप बच्चे की नेटिव का यूज़ कर रहे हैं, यानी उसकी फर्स्ट लैंग्वेज का यूज़ कर रहे हो, प्लस आप लैंग्वेज टू को भी यूज़ कर रहे हो जो वो दूसरी भाषा सीख रहा है। तो जहाँ पे दोनों लैंग्वेज का हम यूज़ करके पढ़ा रहे हैं उसे हम बाइलिंगुअल कहेंगे, ठीक है, जहाँ पे बच्चे की मदर टंग भी है और टारगेट भी है, तो ये बाइलिंगुअल की बात कर रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the poverty of stimulus with respect to language acquisition among young learners implies that they would They would express themselves ungrammatically, they would read later, they would not recognize human language, या फिर they need more stimulus at home for learning the language. तो सिंपल सा आंसर इसका यही है कि अगर उनको सपोर्ट नहीं मिल रहा है, uh, with respect to language acquisition, छोटे बच्चों को मौके नहीं मिल रहे हैं, तो यानी कि उनको ज़-, ज़्यादा ज़रूरत है स्टिमुलस की, ठीक है। स्टिमुलस का मतलब है कि उनको ज़्यादा नीड है सपोर्ट की, ताकि वो लर्न कर सके उस लैंग्वेज को। तो यहाँ पे डी इसका सही जवाब बनेगा। अगला प्रश्न देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 32 कहता है A dual, uh, a dual language classroom consisting of a students speaking a native language and the target language is beneficial because it. अब आपको बताना है कि एक क्लासरूम के अंदर अगर बच्चे दो दुई भाषा सिस्टम को यूज़ कर रहे हैं, यानी उनकी मदर टंग भी यूज़ हो रही है और साथ के साथ टारगेट लैंग्वेज भी यूज़ हो रही है, तो इसका फ़ायदा क्या है? Because it motivates target language speaking students to learn another language and vice versa. Second है offers an opportunity for separate project work, justifies conducting more activities in each language, या फिर causes fewer distractions in the class as student will talk less. तो ये तो होगा नहीं कि बच्चे कम बात करेंगे। सही जवाब इसका होगा ऑप्शन नंबर ए। ये एक मोटिवेशन का काम करता है कि बच्चे टारगेट लैंग्वेज जो है उसको वो अदर लैंग्वेज को भी उस, उस भाषा से अपनी मदर टंग से यूज़ कर सकते हैं। बेसिकली क्वेश्चन का सिंपल सा ये मतलब है कि जो मदर टंग होता है ना वो अदर लैंग्वेज को फैसिलिटेट करता है, उन्हें हेल्प करता है सीखने में। सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा इसका जो लैंग्वेज था वो चेंज कर दिया गया था। अगला प्रश्न देखेंगे, structures in the second language are better assimilated in a pedagogical practice. अब आपको बताना है कि जो स्ट्रक्चर्स हैं वो बेटर हैं पेडागॉजिकल प्रैक्टिस के लिए, उसका रीज़न बताना है। फर्स्ट है कि through meaningful interaction with interesting content, जो भी स्ट्रक्चर्स हैं उन्हें हमें कैसे सिखाना चाहिए। Insisting on accuracy, explicit instruction in rules, through repetition and practice of commonly used syntax, या फिर through an application of learned structure in discrete language items. तो आपको बताना है कि जो स्ट्रक्चर्स हैं सेकेंड लैंग्वेज में उसे बेटर तरीके से कैसे सीखा जा सकता है। तो देखो यहाँ पर क्या होगा सही जवाब, यहाँ पर सही जवाब इसका बनेगा option A, through meaningful interaction. जब आप उनको बेसिकली आप रियल सिचुएशंस में जहाँ आप उनको अप्लाई करवाएँगे उतने अच्छे से बच्चे भाषा में स्ट्रक्चर्स को सीख पाएँगे, ठीक है। तो ए इसका सही जवाब फाइनली बनेगा। अगला प्रश्न देखेंगे, Language learning is better achieved if what student learn is closer in form and sound their mother tongue, helps them improve their chances of college admission, is functional in terms of their life values and goals, या फिर it is in a controlled classroom environment. जहाँ पे लर्निंग बेटर अचीव्ड होगी वो आपको बताना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर सही जवाब जो बनेगा वो बनेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका ए। अब देखो ए इसका जवाब फाइनली क्यों होगा, क्योंकि यहाँ बोला गया है कि जो लैंग्वेज लर्निंग है वो बेटर अचीव कब होगी, वो तब होगी जब वो क्लोज होगा फॉर्म में, साउंड में उनके मदर टंग के, ठीक है। जितना ज़्यादा मदर टंग के क्लोज होगा वो चीज़, उतना ही ज़्यादा भा-, भाषा को बच्चा ईजिली उसको समझ पाएगा। तो यहाँ पे ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, providing students dash can encourage second language acquisition.
फर्स्ट ऑप्शन है adequate speaking and writing assignments, the opportunity to voice their opinions and to problem solve in the target language, frequent feedback on spoken and written outputs, या फिर इनफॉर्मल इंटरव्यूज। तो इसका जो राइट आंसर हमारा फाइनल बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब बनेगा, the opportunity to voice their opinions. Okay, इससे क्या होगा कि बच्चे की जो एक्विजिशन है वो अच्छी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लैंग्वेज एक्विजिशन। अब आपको बताना है लैंग्वेज एक्विजिशन क्या है, ठीक है। फर्स्ट है it is a technique intended to stimulate the environment in which children learn their native, native language, requires the memorization and use of necessary vocabulary, involves a systematic approach to the analysis and comprehension of grammar as well as, uh, to the memorization of vocabulary, या फिर refers to the process of learning a native or second language because of innate capacity of human brain. सही जवाब इसका क्या बनेगा कि ये क्या है, एक प्रोसेस है, ठीक है। यहाँ पे क्या बना, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर बनेगा। लैंग्वेज एक्विजिशन क्या है, एक प्रोसेस है भाषा को नेटिव को या सेकंड लैंग्वेज को सीखने का, बिकॉज ऑफ ह्यूमन जो हमारा ब्रेन है उसकी जो कैपेसिटी है, जो लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस है उसके अनुसार। तो यहाँ डी इसका सही जवाब बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following plays the basic role in learning a mother tongue. एक मदर टंग सीखने में क्या ऐसा है जो बेसिक रोल प्ले करता है? फर्स्ट है मोटिवेशन, सेकंड है नेचुरलनेस, थर्ड है हैबिट फॉर्मेशन या पर्पस। तो जो भी हम भाषा को सीख रहे होते हैं तो उसमें सबसे ज़रूरी क्या होता है कि उसमें क्या होना चाहिए, उसमें हमारा होना चाहिए। ओके, तो आपको याद रखना है नेचुरलनेस सबसे इंपॉर्टेंट है। जब भी हम मदर टंग की बात कर रहे होते हैं उसको नेचुरली बच्चा भाषा को नेचुरल तरीके से क्या करेगा, अपनी घर की भाषा को एक्वायर करेगा। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Noam Chomsky's reference to deep structures means a. Noam Chomsky के अकॉर्डिंग डीप स्ट्रक्चर्स का क्या मतलब होता है? ठीक है, फर्स्ट है hidden set of grammatical rules learned through intensive study, transformational grammar that has led in turn to increased interest in comparative linguistics, a trend that English is the most common auxiliary language in the world, या फिर universal grammar, grammar underlying all languages and corresponding to an innate capacity of human brain. तो यहाँ पे डी इसका राइट आंसर बनेगा। ठीक है, यहाँ पे डीप स्ट्रक्चर्स का मतलब उन्होंने बोला कि हमारी जो यूनिवर्सल ग्रामर है जहाँ पे सभी भाषाएं हमारी क्रॉस्पॉन्ड करती हैं, uh, बिकॉज ऑफ द जो हमारी इनेट कैपेसिटी है ब्रेन की। तो यहाँ डी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
When we sing a rhyme in an English language classroom, we teach learners to, uh, to understand the words, teach them to sing, familiarize the learner with the English sounds या फिर teach them to read. तो जब भी हम राइम को सिखाते हैं इंग्लिश में, जो राइम होते हैं वो उनका फोकस सबसे ज़्यादा क्या होगा कि बच्चा वर्ड जो साउंड है इंग्लिश की उससे क्या हो सके, परिचित हो सके। तो साउंड की नॉलेज उनको देना सबसे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव राइम्स का होता है इंग्लिश के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, language course books prescribed for students should provide the following except detailed lesson plans for teachers, suggested sequence of teaching procedures, balance presentation of information या फिर organised units of learning experiences. तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा कि जो लैंग्वेज कोर्स बुक होते हैं वो जो बच्चों के लिए प्रिस्क्राइब किए जाते हैं उन्हें क्या प्रोवाइड करना चाहिए, जिसमें से एक नहीं होगा, ठीक है। आपको वैसे एक्सेप्ट बताना है यानी एक को छोड़ के, तो यहाँ ए इसका राइट आंसर बनेगा। यहाँ पे जब हम बच्चों के लिए लैंग्वेज कोर्स बुक की बात कर रहे होते हैं तो वहाँ detailed lesson plans for teachers नहीं आएगा, क्योंकि ये टीचर्स के लिए है, ये स्टूडेंट्स के लिए नहीं है लेसन प्लान्स, इसलिए ए इसका राइट आंसर बनेगा। 41 क्वेश्चन कहता है note taking helps the students to, uh, to develop their. जो नोट टेकिंग है वो क्या हेल्प करता है, तो ऐसा ही क्वेश्चन अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था। मैंने जहाँ डिस्कस किया था कि जब हम लेक्चर सुन रहे होते हैं तो वो नोट टेकिंग के अंदर आता है, यानी कि लिसनिंग एंड साथ में हम उसको राइट कर रहे होते हैं, तो सी इसका राइट आंसर हमारा फाइनली बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, summarising, note making and reporting are associated with dash skills. किस स्किल से संबंधित है समराइजिंग करना, नोट मेकिंग करना और रिपोर्टिंग करना? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ये राइटिंग के अंदर हमारे आते हैं, जहां पे आपने समराइज किया, नोट मेकिंग किया, नोट टेकिंग किया, रिपोर्टिंग किया, ये सब राइटिंग का पार्ट होता है। बाकी स्किल्स आपको याद रखनी है इसके साथ साथ, ठीक है। अगर पेपर में पूछा जाए कि भाई रीडिंग प्लस जो आपका लिसनिंग है तो इन्हें हम रिसेप्टिव कहते हैं, ये याद रखना। और राइटिंग और स्पीकिंग पूछेगा तो इन्हें हम प्रोडक्टिव कहते हैं, बहुत सारे अदर नाम हैं, आउटपुट कहते हैं इनको हम, आउटपुट स्किल्स। इसके अलावा इन दोनों को हम रीइंफोर्समेंट भी कहते हैं, राइटिंग और स्पीकिंग को, तो इनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is the receptive skill of language. अब देखो वही सेम क्वेश्चन आया है, रिसेप्टिव स्किल लैंग्वेज का कौन सा है, तो रिसेप्टिव जहां आप रिसीव कर रहे हैं, समझ रहे हैं जहां पे आप, तो वहां पे लिसनिंग और रीडिंग आ जाएगा। लिसनिंग में आप किसी की बात को सुनते हैं, समझते हैं, उसे रिसीव करते हैं, और रीडिंग में भी हम वही चीज़ करते हैं, जहाँ पे आप बुक पढ़ रहे हो तो आप, अ, दूसरों के व्यूज़ को क्या करते हो, अंडरस्टैंड करते हो। नेक्स्ट है collocation and organisation of ideas, sequencing, cohesion and use of vocabulary are sub skills of. किसके सब स्किल्स में ये आएंगे सारी चीज़ें, जहाँ पे आप, अ, क्या कर रहे हैं, कलेक्शन कर रहे हैं, कलेक्शन ऑफ आइडियाज, ऑर्गेनाइज करना आइडिया को, सीक्वेंस करना, वोकेबलरी का यूज करना, तो ये हमारे किसके अंदर आएगा, यहाँ पे ये आएगा हमारे राइटिंग के अंदर, ठीक है।
कलेक्शन ऑफ आइडियाज, आपने पहले आइडियाज को कलेक्ट किया, उसे सीक्वेंस से लगाया, आपको कैसे लिखना है, फिर आप कोहेशन यूज करते हैं, आप उसको लॉजिकली लिखते हो और आप वोकैबुलरी यानी वर्ड्स को यूज करते हो। तो यहाँ पर राइटिंग के अंदर ये हमारा आता है। अगला प्रश्न है non detailed text develop. Non detailed जो टेक्स्ट है वो क्या डेवलप करते हैं? Intensive reading, extensive reading, critical reading या स्लो रीडिंग। तो नॉन डिटेल्ड, जैसे कि डिटेल का उल्टा है नॉन डिटेल्ड, ये क्रिएट करते हैं, डेवलप करते हैं एक्सटेंसिव रीडिंग की एबिलिटी को, जो कि नॉन डिटेल्ड होता है, जहाँ पे आप फन के लिए और एंजॉयमेंट के लिए और प्लेजर के लिए जहाँ पे हम पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, जैसे नॉवल पढ़ना, कोई मैगजीन पढ़ना, कोई शॉर्ट स्टोरी पढ़ना, ठीक है, तो वो एक्सटेंसिव का पार्ट होगा। नेक्स्ट है reading for comprehension can be best achieved by. अब आपको बताना है जब आप रीड कर रहे हैं और वहां पे आपको कॉम्प्रिहेंशन के लिए पढ़ना है, यानी समझ की शक्ति, जहां पे आपका समझ विकसित हो जाए, तो सबसे बेस्ट क्या है? फर्स्ट है स्पीक वर्ड सॉफ्टली, आप वर्ड्स को सॉफ्टली बोले while reading, read silently, run fingers and pencils under the lines, या फिर रीड द टेक्स्ट अलाउड। तो सबसे अच्छे से समझ की शक्ति कहाँ विकसित होगी? जब आप साइलेंटली उस टेक्स्ट को पढ़ेंगे, यानी ऑप्शन नंबर इसका टू जो है रीड साइलेंटली, इसका सही जवाब फाइनली बनेगा। साइलेंट रीडिंग से सबसे ज्यादा कॉम्प्रिहेंशन एबिलिटी यहाँ पे होती है, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is concerned with the real life situations. इनमें से कौन सा रियल लाइफ सिचुएशन से संबंधित होता है? पहला है फंक्शनल ग्रामर, दूसरा स्ट्रक्चरल ग्रामर, थर्ड है प्रिस्क्रिप्टिव ग्रामर या फिर फॉर्मल ग्रामर। तो जब भी हम रियल लाइफ की बात करते हैं तो हमारा सीधा आंसर क्या बनेगा? फंक्शनल ग्रामर। यूज की बात करते, कॉन्टेक्स्ट आ जाए, रियल लाइफ आ जाए, तो फंक्शनल ग्रामर हमारा राइट आंसर बनेगा, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Grammar should be taught to, grammar को पढ़ाना चाहिए to help learners read English correctly, develop learners basic language skills, make learners know the rules of the language, या फिर help learners write English correctly. तो यहाँ पे सही जवाब जो बनेगा, ग्रामर को पढ़ाना चाहिए to develop basic language skills. जो उसकी चारों भाषा कौशल हैं वो बेसिकली बेसिक चीजें जो हैं वो बच्चा जान सके, कॉम्पिटेंसी उसकी आ जाए, तो इसीलिए हमें पढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट है pause, stress and intonation are associated with. ये तीनों चीजें किससे संबंधित है? तो सही जवाब इसका क्या बनेगा? जब हम पॉज लेते हैं, रुकना, स्ट्रेस यानी आप जोर कितना दे रहे हो, और इंटोनेशन मतलब आता है, होता है आपका rising and falling in the tone, आपके टोन में उतार चढ़ाव आना, यानी या तो राइज होना या फॉल होना, ठीक है। तो ये आता है हमारे स्पीकिंग के अंदर। ये क्या है, तीनों, तीनों चीजें स्पीकिंग की सब स्किल होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है which principle of teaching English creates a zeal to learn something new in language कौन सा प्रिंसिपल है जो कि कुछ नया सीखने के लिए एक जो जील है, जो जोश है, वो क्रिएट करता है? Principle of proper order habit formation motivation या सिलेक्शन तो सही जवाब इसका बनेगा option number C principle of motivation जो है, वो एक जील या कुछ नया सीखने का जो एक हमारे अंदर एक जोश है, उसको विकसित करता है। चारों प्रिंसिपल ही इंग्लिश के इंपॉर्टेंट है। प्रॉपर ऑर्डर का मतलब है कि आपको एक सीक्वेंस में एल एस आर डब्ल्यू को सिखाना है। हैबिट फॉर्मेशन का मतलब होता है जहाँ पे आप बार बार रिपीटिशन से रिपीट करवा के आ, सिखाते हैं। सिलेक्शन का मतलब है कि जब आप लैंग्वेज आइटम को चुनते हैं कि आपको लर्नेबिलिटी टीचेबिलिटी या कवरेज या फ्रीक्वेंसी के आधार पे कैसे लैंग्वेज को सिखाना है ठीक है? तो चारों ज़रूरी हैं तो यहाँ सी इसका सही जवाब बनेगा। ओके गाइस तो यहाँ पे हमने 50 क्वेश्चंस को अगेन कंप्लीट कर लिया है अभी तक। एंड uh, आशा करती हूँ कि आपको सेशन अच्छा लगा होगा। सेशन अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों में अपने uh, जो भी आपके आसपास दोस्त हैं उनमें आप ज़रूर इस वीडियो को आप शेयर कीजिए ठीक है? तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में बहुत जल्दी। Okay thank you.